हलो माई डियर फ्रेंड्स मैं हूँ आपका दोस्त मनीस और आप देख रहें वेल्थपुल दोस्तो आज किस वीडियो में हम बात करेंगे CDSL की तरफ से आपकी रेजिस्टर्ड मेल आईडी पर सर्विस के नाम से एक मेल आता है इस वीडियो में हम जानेंगे कि इस मेल का क्या मतलब है और यह मेल क्यों आता है तो दोस्तो वीडियो काफी इंपोर्टेंट होने वाला है वीडियो को बिल्कुल भी स्कीप ना कीजिएगा तो चलिए बिना किसी देरिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों चलिए इस mail को open करते हैं इस mail का title transactions in your demate account है जब आप यहाँ down के arrow पर click करोगे तो यहाँ आपको इस mail की basic details होगी यह mail cdsl की तरब से बेजा गया है यहाँ आपका name सोगा यहाँ बताया हुआ है कि जो यहाँ नीचे table दी गई है इसमें आपके demate account में buy या sell के जो transaction हो जाते हैं वह यहाँ stable में सोते हैं यह mail only delivery और margin trading के shares में buy sell करने पर आता है intraday trading के transactions यहाँ सो नहीं होकर contract note में सोंगे contract note कैसे पढ़ते हैं अगर आप यह सीखना चाहते हैं तो i button में यह video के end में आपको वह video मिल जाएगा और साथ ही daily margin statement read करने का video भी आपको मिल जाएगा यहाँ stable में सबसे पहले serial number दिया हुआ है उसके बाद यहाँ आपने जिस company के shares buy या sell किये हैं उस company का नाम यास होगा यह next column में ISIN number दिया हुआ है ISIN number हर company के stocks के लिए अलग अलग होते हैं जब आप shares को एक demate account से दूसरे demate account में shares transfer करते हैं तब ISIN number की जरूत पड़ती है यह quantity दी गई है यह debit या credit का option दिया गया है यह मैंने इस particular company के 4 shares इस दिन इतने वज़े sell किये थे यह shares मेरे demate account से जा चुके हैं अगर आपको shares को buy या sell करने से related कोई भी doubt हो तो आप अपने depository participant से बात कीजिए जिस demate account में आपने shares को hold करके रखा था depository participant का मतलब आपका broker होता है और यह disclaimer दे रखा है अगर table में दिया हुआ transaction आपके द्वारा नहीं किया गया है तो आप इस mail पर CDSL को जानकारी दीजिए finally अब हम बात करते ही यह mail क्यों आता है दोस्तो CDSL की तरब से यह mail इसलिए आता है ताकि broker आपके demate account के shares के साथ कोई share share ना कर सके CDSL यह mail हमारे shares की सुरक्सा के लिए बेसता है दोस्तो इस channel का उद्देश से आप तक कम टाइम में ज्यादा से ज्यादा सही जानकारी उपलब्द कराना है वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए ऐसे ही और informative वीडियो के लिए wealthful channel को subscribe कीजिए साथ ही bell icon को प्रेस करके all पर click कीजिएगा जिससे कि आप से कोई important वीडियो मिस ना हो तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में बहुत ही powerful informative content के साथ thanks for watching